नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज किस नए क्लास में। दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है और ये सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं। आपके एग्जाम में जो मैं क्वेश्चन आंसर बताने वाला हूँ, इसमें से आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जब भी आपका एग्जाम होगा आप खुद ही देख लीजिएगा कि कौन कौन से क्वेश्चन मैंने बताए थे आपके एग्जाम में कौन कौन से आए। ठीक है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, काफ़ी मदद मिलेगी। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा आज की इस वीडियो का। और जो छात्र चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Telegram और साथ साथ में WhatsApp Group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि बिहारी, क्योंकि आप सभी को मालूम कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे अलग अलग यूनिवर्सिटी में। जहां पर सब्जेक्टिव पूछे जा रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुविकल्पीय पूछे जाएंगे उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी बीए के फर्स्ट सेमेस्टर वाले छात्र, ठीक है, याद रखिएगा। पहला क्वेश्चन है कि बिहारी कैसे कवि थे। याद रखिएगा कि बिहारी कैसे कवि थे, आपके एग्जाम में आ गया तो आपको ऑप्शन मिलेंगे। ऑप्शन नंबर एक की रसिक थे, भक्त भाव के थे, दास्य भाव के थे, मधुर भाव के थे। तो इन ऑप्शनों में से, में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिहारी जी जो थे वो रसिक काव्य थे। ठीक है, याद रखिएगा रसिक काव्य थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ए नंबर। याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी जी के गांव का क्या नाम था। ऑप्शन मिल जाएगा राजापुर, ननकाना, सोरो, बसवा, गोविंदपुर। तो बिहारी जी के गांव का जो नाम था वो बहुत सारे क्वेश्चन को राइट आंसर, बहुत सारे छात्रों का आंसर मालूम होगा, लेकिन जिनको भी मालूम हो वो बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मैं आपको राइट आंसर बता दे रहा हूँ। बिहारी जी के गांव का नाम था बसवा गोविंदपुर, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहारी जी के काव्य का मुख्य रस क्या है। करुण, शांत, श्रृंगार, इनमें से कोई नहीं। तो बिहारी जी के काव्य का जो मुख्य मुख्य रस है वो क्या है। ऑप्शन आप में से जो दिए गए इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्रृंगार। याद रखिएगा बिहारी जी श्रृंगार रस के कवि हैं, याद रखिएगा, मतलब कि इनकी जो काव्य की जो आ, में जो पाया जाता है वो श्रृंगार रस पाया जाता है, याद रखिएगा, सी नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से रीत सिद्ध कवि कौन है। घनानंद, बिहारी, देव, पद्माकर। तो इनमें से जो रीत सिद्ध कवि हैं वो बिहारी जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। आपके एग्जाम में बिहारी जी से संबंधित कम से कम छः से सात नंबर पूछे जाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो याद रखेंगे आप लोग ये सारे क्वेश्चन और आंसर, तो मदद पूरी मिलेगी आपको एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी का जन्म कहाँ हुआ था। ऑप्शन मिल जाएगा काशी में, बिहार में, ग्वालियर में, मध्य प्रदेश में। तो बिहारी जी जो थे उनका जो जन्म है वो हुआ था ग्वालियर में। ध्यान रखिएगा, बिहारी जी का जो जन्म है वो ग्वालियर में हुआ था। ठीक है, बसवापुर गोविंद का, ठीक है, जो गोविंदपुर है वो आप लोगों को इसमें जो बताया जा रहा है, ठीक है, बसवा गोविंदपुर इनके गांव का नाम था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहारी ने किसका शिष्यत्व स्वीकार किया था, यानी कि किसके ये शिष्य थे, ठीक है, इनके गुरु के कौन थे। इसमें ऑप्शन आपको जो मिल गए इसमें से क्या राइट आंसर क्या हो जाएगा, इन्होंने किसको स्वीकार किया था फिलहाल, ठीक है। तो क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा नरिहर दास। कबीर दास जी, सॉरी बिहारी दास जी ने नरिहर दास जी को अपन, ठीक है, शिष्यत्व स्वीकार किया था अपने आप को, याद रखिएगा, ए नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी का जन्म कब हुआ था? संवत, याद रखिएगा, संवत बारह सौ बीस में, संवत सोलह सौ बावन में, पंद्रह सौ में, पंद्रह सौ चालीस में। तो इसमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सेवन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इनके जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, लेकिन मुझे जहाँ तक जानकारी मिली इनका जो जन्म है वो संवत सोलह सौ बावन में होता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि बिहारी के गुरु नरिहर दास कहाँ रहते थे? बनारस में रहते थे, कन्नौज में रहते थे, मथुरा में या फिर ओरछा में? तो बिहारी जी के जो गुरु नरिहर दास जी थे वो ओरछा में रहते थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी, ठीक है, बिहारी ए, सन सोलह सौ बासठ में किस राजा के यहाँ अपनी व्रत लेने गए थे? यहाँ पर होना चाहिए था सन, वो जिन हो गया, और यहाँ पर होना चाहिए था राजा, यहाँ पर हो गया था रजा, याद रखिएगा, थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया, समझ लीजिएगा, ठीक है। तो मान सिंह के यहाँ गए थे, गोविंद सिंह के यहाँ गए थे, और ऑप्शन मिल जा रहा जय सिंह, अकबर सिंह। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, अपनी जो व्रत लेने गए थे वो गए थे जय सिंह के यहाँ, इसलिए राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा, C number right answer, Jai Singh. Next question है कि न, ठीक है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु पंक्ति किस कवि की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आपकी पूरे चांसेस हैं आने के, तो याद रखिएगा क्वेश्चन का आंसर। और क्वेश्चन भी, तुलसीदास, कबीरदास, बिहारी दास, रहीम दास। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिहारी दास। दोस्तों इस वीडियो में इंडिविजुअली हम बात कर रहे हैं बिहारी लाल जी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, लेकिन जब आपका एग्जाम होगा तो वहाँ पर बहुत सारे विभिन्न कवियों से विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो वहाँ पर आप लोगों को याद रखना होगा क्वेश्चन और आंसर, ठीक है, तभी समझ पाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि उस राजा का क्या नाम था, ध्यान दीजिएगा, उस राजा का क्या नाम था जो नरिहर दास जी के दर्शन करने के लिए वृंदावन, ठीक है, वृंदावन आया और बिहारी जी को अपने साथ ले गया, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं, अकबर जी, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उस राजा का जो नाम है, ठीक है, वो है शाहजहां। शाहजहां जी, ठीक है, नरिहर दास जी के दर्शन के लिए आए थे तो वृंदावन और शायद बिहारी जी को अपने साथ ले गए थे, याद रखिएगा शाहजहां। राइट आंसर क्वेश्चन का बी नंबर या हो जाएगा, ठीक है, B number Shahjahan, sorry D number हो जाएगा, शाहजहां पे क्लिक करिएगा, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा शाहजहां डी नंबर, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई पर किसका प्रभाव नहीं है? अमरुक शतक का, गीत गोविंद का, आर्या सप्तशती का और गाथा सप्तशती का। तो बिहारी सतसई पर जिसका प्रभाव नहीं है, ठीक है, वो बारह नंबर क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा गीत गोविंद, ठीक है, गीत गोविंद का प्रभाव नहीं, याद रखिएगा, बी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कवि ससुराल में रहता था? तो क्वेश्चन आप लोगों को दे, ऑप्शन दे देगी, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बिहारी जी। बिहारी जी अपने ससुराल में रहते थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे अट्ठारह सौ सोलह, सॉरी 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 सॉरी, इसमें ऑप्शन आपको फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसमें लिखा है कि आठ सौ अस्सी, चार सौ पचास, सात सौ तेरह और दो सौ। तो बिहारी सतसई में जो दोहों की संख्या है, ठीक है, वो है सात सौ तेरह, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा सात सौ तेरह है बिहारी सतसई में जो दोहों की संख्या वो सात सौ तेरह है। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी सतसई किस वर्ग में आती है या फिर आते हैं? ठीक है, आपके एग्जाम में कई प्रकार के घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप लोग ध्यान, थोड़ा ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन है कि महाकाव्य, चंपू, मुक्तक काव्य, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा बिहारी सतसई जो किस वर्ग में आते हैं, आती है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मुक्तक काव्य में, ठीक है। बिहारी सतसई एक प्रकार के मुक्तक काव्य है, याद रखिएगा, सी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि बिहारी को एक दोहा लिखने पर राजा जय सिंह, ठीक है, याद रखिएगा, बिहारी जी को एक दोहा लिखने पर राजा जय सिंह से कितनी असरफियाँ मिलती थी? पाँच, दस, एक, सात। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा सोलह नंबर का वो हो जाएगा एक। प्रत्येक दोहे लिखने पर राजा जय सिंह के यहाँ से इनको एक असरफियाँ मिलती थी, एक नंबर एक यानी कि एक मिलती थी, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी विशेषता बिहारी के काव्य में नहीं थी? राष्ट्रीय भावना नहीं थी इनके काव्य में, इनकी विशेषता में, ठीक है। नायिका का वर्णन, चमत्कार, श्रृंगार की प्रधानता। तो जो नहीं थी, ठीक है, सत्रह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा राष्ट्रीय भावना नहीं थी, और ये नायिका का वर्णन, चमत्कार, श्रृंगार प्रधानता, ये सब इनके काव्य में विशेष थी, यानी कि ये सब थी इनके काव्य में, जबकि राष्ट्रीय भावना नहीं थी, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ए, यहाँ पर नहीं पूछा गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बिहारी ने कितने ग्रंथों की रचना की है? पाँच, दो, आठ, एक। सूत्रों के मुताबिक पता चला है ये जो बिहारी जी के जो, ठीक है, बिहारी जी के ग्रंथों की जो रचना है वो कुल मिला के, ठीक है, फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट अगर आप लोग बताएं तो फिलहाल बहुत बेटर रहेगा। आप लोग गेस करिए, अच्छा क्या हो जाएगा, बिहारी इन्हें कितने ग्रंथों की रचना की, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। ग्रंथों की बात हो रही है, ठीक है।
तो बिहारी जी ने जो ग्रंथों की रचना की है मैं आपको बता दे रहा हूँ, एक की ही आप लोगों के हिसाब से क्या है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ग्रंथ की बात हो रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किसके लिए यह कहा जाता है कि इन्होंने गागर में सागर भर दिया? देव के लिए, सेनापति के लिए, रसलीन के लिए, बिहारी के लिए। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का है, आपके एग्जाम में आने के पूरे से पूरे चांसेस हैं। गागर में सागर से संबंधित ये क्वेश्चन कई सालों में कई बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गागर में सागर भरने का जो काम किया वो बिहारी जी ने किया, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि बिहारी जी किस काल के कवि थे? छायावाद के थे, आधुनिक काल के थे, भक्ति काल के थे, रीत काल के थे। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, तो बिहारी लाल जी जो थे, ठीक है, बिहारी लाल जो जी थे वो रीत काल के प्रमुख कवि थे, ठीक है, याद रखिएगा रीत काल के, इसलिए राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर। अगला प्रश्न है कि निम्न में से बिहारी जी की भाषा का नाम, यानी कि जो बिहारी जी थे उनकी प्रमुख भाषा या फिर उनकी भाषा कैसी थी, ठीक है, उनकी भाषा का नाम बताइए। बुंदेलखंडी थी, मगही थी, अवधी थी, ब्रजभाषा थी। तो इस ऑप्शन में से जो दिए गए इनमें से राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का वो हो जाएगा ब्रजभाषा, ठीक है, याद रखिएगा बिहारी लाल जी की जो भाषा थी वो ब्रजभाषा थी, याद रखिएगा, डी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि बिहारी जी के बेटे का नाम बताइए, या फिर बिहारी जी के बेटा का क्या नाम था? रंजन नाम था, कृष्णलाल नाम था, जहीर नाम था, इनमें से कोई नहीं। तो जो बिहारी जी थे उनके जो बेटे का नाम था, ठीक है, याद रखिएगा, वो था केशवदास। सॉरी, बिहारी जी के बेटे का नाम जो था वो क्वेश्चन का जो बाईस नंबर क्वेश्चन उसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्णलाल। बिहारी जी के बेटे का नाम था कृष्णलाल, याद रखिएगा, Krishnalal, B number right answer. अगला प्रश्न है कि निम्न में से बिहारी जी के पिता का क्या नाम था? तो जो बिहारी जी थे उनके पिताजी के क्या क्या नाम था? तो ऑप्शन आपको दे दिए गए केशवदास, मुनिराज, घनानंद, इनमें से कोई नहीं। तो जो बिहारी जी थे उनके जो पिताजी का जो नाम था, ठीक है, तेईस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, केशवदास जी, ठीक है, बिहारी जी के पिता का नाम था केशवदास। अगला प्रश्न है कि बिहारी सतसई का संस्कृत में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? याद रखिएगा, बिहारी सतसई का संस्कृत में अनुवाद कबीर के द्वारा, तुलसीदास के द्वारा, पंडित परमानंद के द्वारा, बिहारी लाल जी के द्वारा। तो बिहारी सतसई का संस्कृत में, ठीक है, अनुवाद किया गया था, वो किया गया था पंडित परमानंद के द्वारा, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा, पंडित परमानंद के द्वारा बिहारी सतसई की जो संस्कृत में अनुवाद किया गया था, ठीक है, इनके द्वारा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से आचार्य बलदेव ने बिहारी जी को किसका बादशाह माना है? सोरठा का बादशाह माना है, दोहा का, चौपाई का, कवित्त का। तो आचार्य बलदेव जी ने बिहारी जी को, ठीक है, जो बादशाह माना है वो माना है दोहा का, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा, बलदेव जी ने बिहारी जी को दोहा का बादशाह माना है। अगला प्रश्न है कि बिहारी जी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभवों के विधान से में दिखाई पड़ता है, ये किसने कहा? बिहारी जी को किसी ने कहा है कि रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभव वो के विधान में दिखाई पड़ता है, ये घनानंद ने कहा था, या तुलसीदास जी ने कहा था, राम कुमार जी ने कहा था, या रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो ये पंक्ति या जिन्होंने कहा था उनका जो नाम है वो नाम है रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हम सिलेक्ट करेंगे, रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। ओके, अगला प्रश्न है कि बिहारी रत्नाकर के रचनाकार का क्या नाम है? ऑप्शन दे दें केशवदास, नरहरिदास, जगन्नाथ, रहीमदास। तो बिहारी रत्नाकर के जो रचनाकार का नाम है, ठीक है, रचनाकार का क्या नाम है, ठीक है, तो उसका जो नाम है वो है जगन्नाथ, ठीक है, याद रखिएगा Jagannath Ratnakar, C number right answer. अगला प्रश्न है कि रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी जी को क्या माना है? गुरु माना है अपना, रसवादी माना है, या फिर अलंकारवादी माना है, या फिर पंडित माना है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने बिहारी जी को जो माना है वो माना है रसवादी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। याद रखिएगा एक प्रकार से बिहारी जी रसवादी भी हैं, रसवादी कब भी हैं। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि रीतकाल का सर्वाधिक लोकप्रिय ग्रंथ है, यानी कि जो रीतकाल था, ठीक है, उसमें सबसे जो अधिक प्रसिद्ध या लोकप्रिय ग्रंथ कौन सा था इनमें से? रससागर, बिहारी सतसई, कविप्रिय, इनमें से कोई नहीं। तो रीतकाल में जो सबसे प्रिय और लोकप्रिय, ठीक है, लोकप्रिय ग्रंथ था, ये सॉरी लोकप्रिय ग्रंथ है वो जो है बिहारी सतसई है, इसलिए राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर, बिहारी सतसई। अगला प्रश्न है कि बिहारी जी का देहांत कब हुआ था या इनकी जो निधन है वो कब हुआ था? ऑप्शन आपको मिल जाए संवत 900 में, ठीक है, 1900 में, और 1700 में, 1720 में, 1820 में। तो इनके जन्म और मृत्यु के दोनों के बहुत सारे अलग-अलग मतभेद थे। तो जहाँ तक मुझे जानकारी, जहाँ तक मुझे रिसर्च करने पे मिला है वो है 1720। बिहारी लाल जी का जो देहासन है वो 1720 में हुआ था, याद रखिएगा। सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सिलेक्ट करेंगे हम।